Friends, welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में मैं सीएससी से एनएसडीएल से आप न्यू PAN Card किस तरह से अप्लाई करेंगे वो भी स्कैन बेस पर। तो स्कैन बेस पर आप लोग अपना फ़ोटो सिग्नेचर भी अपलोड करके आपको अच्छा नया फ़ोटो भी ऐड करके ला सकते हो। पहले पहले ये ऑप्शन ऐड नहीं था तो अभी फ़िलहाल ऐड हुआ है। तो जिस लोगों को पता नहीं है ये प्रोसेस, वो भी इस मेथड को अप्लाई करके अपना PAN Card नया अप्लाई कर सकते हो। तो इसमें इसके लिए आपको फ़ोन नंबर लिंक होना बहुत ज़रूरी है आधार कार्ड में, तभी आप इस स्कैन बेस को अप्लाई कर सकते हो। उसके लिए आपको इस प्रोसेस को प्रोसीड होने में तीन दिन के तीन दिन में आपका ईमेल पर जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ई स्कैन बेस से किस तरह से अप्लाई करना है स्टेप बाय स्टेप मेरे वीडियो को देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा। तो सीएससी जो जो भाई लोग अभी नया है सीएससी में, वो लोग मेरे वीडियो को बिना स्किप किए देखिएगा, तभी आपको ये प्रोसेस समझ में आएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले आपको सीएससी लॉगिन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे सर्च में यहाँ पे NSDL PAN सर्च कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए पैन सर्विसेज शो हो रहा है तो उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पे देखिए एनएसडीएल ई गवर्नेंस, तो यहाँ पे क्लिक here पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए लॉग इन विद डिजिटल सेवा कनेक्ट, तो इस पर फिर से हमें क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पे हमें ऊपर एप्लीकेशन डिटेल्स शो हो रहा है तो यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन शो होगा, तो हमें फर्स्ट वाला ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, न्यू एप्लीकेशन। उसके बाद यहाँ पे देखिए ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन रिफ्रेश हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ई स्कैन बेस, e-Sign और e-KYC दो ऑप्शन है, तो हमें फर्स्ट वाला ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। यहाँ पे उसको टिक कर देती हूँ। उसके बाद यहाँ पे देखिए सेलेक्ट एप्लीकेशन टाइप, तो यहाँ पे इंडियन सिटीजन फॉर्म 49A को सेलेक्ट कर। उसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट कैटेगरी पर हमें इंडिविजुअल को सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए सेलेक्ट पैन टाइप, तो हमें यहाँ पे फिजिकल PAN Card और ई PAN Card को हमें सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे नेम एज पर आधार पर जो आपके आधार कार्ड में नाम है वो उसी नाम को यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर और यहाँ पे साइड में ईमेल आईडी यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे कंसेंट पर टिक करना है। उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए ऑनलाइन पैन एक्नॉलेजमेंट, तो यहाँ पे प्रोसीड पर क्लिक करना है। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए एक सौ सात रुपये पेमेंट शो हो रहा है। तो यहाँ पे हम हमारे वॉलेट से नाइन्टी सेवन रुपीज़ कटिंग होगा, तो इसमें से दस रुपये हमें लोग को कमीशन मिलेगा। तो यहाँ पे हमको पासवर्ड एंटर कर देना है अपना सीएससी का। उसके बाद यहाँ पे देखिए वॉलेट पिन यहाँ पे मांग रहा है, तो यहाँ पे अपना वॉलेट पिन को एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे पे पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप पे पर क्लिक करते हैं आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। यहाँ पे देखिए मेरा पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है।
उसके बाद यहाँ पे देखिए पेमेंट एक्नॉलेजमेंट, उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड टू NSDL portal पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे देखिए e sign PAN new application form open हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे देखिए पैन एप्लीकेशन स्कैन बेस, तो यहाँ पे new citizen form 49 select already है। उसके बाद यहाँ इंडिविजुअल भी ऑलरेडी है। उसके बाद यहाँ पे देखिए आधार नंबर हम लोग को यहाँ पे फुल टाइप करना है आधार नंबर। उसके बाद नीचे देखिए नेम एज पर आधार, तो अपना आधार कार्ड में जो नाम है उसी नाम को यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए please enter below details as per Aadhaar to avoid rejection, तो आपको यहाँ पे श्री श्रीमती कुमारी इसमें से कोई एक को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे लास्ट नेम, फर्स्ट नेम और मिडल नेम तीनों को यहाँ पे एंटर कर देना है एकदम सही से। उसके बाद यहाँ पे डेट देखिए डेट ऑफ बर्थ ऑटोमेटिक आ गया है। तो उसके बाद हमें यहाँ पे जेंडर को सेलेक्ट कर लेना है, मेल फीमेल। उसके बाद यहाँ पे देखिए I use my Aadhaar details, तो यहाँ पे हमें टिक कर देना है। टिक करने के बाद यहाँ पे सबमिट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर से नेक्स्ट पेज ओपन होके चला आएगा। तो इस तरह का यहाँ पे एप्लीकेशन इन्फॉर्मेशन शो हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए आपका आधार नंबर ऑटोमेटिक है, तो यहाँ पे नेम पर भी शो हो रहा है और आपका एप्लीकेशन डिटेल्स तो यहाँ पे देखिए सभी शो हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे देखिए पेरेंट्स डिटेल्स यहाँ पे अपना फिल करना है। अगर आप अपने PAN Card में मदर नेम चाहते हो तो येस पर क्लिक करो, नहीं तो नो पर टिक रहने दो। नो पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना फादर का डिटेल्स यहाँ पे फिल करना है, नेम वगैरह। तो यहाँ पे लास्ट नेम, फर्स्ट नेम और मिडल नेम यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए री एंटर फादर नेम, तो आपको फिर से यहाँ पर री एंटर कर देना है लास्ट नेम, फर्स्ट नेम और मिडल नेम। उसके बाद यहाँ पे मदर नेम को फिल नहीं करना है, अगर आप नहीं चाहते हो तो। उसके बाद फिर से नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए whether physical PAN card is required, तो यस पर ही हमें टिक रहने देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए सोर्स ऑफ इनकम, तो हमें यहाँ पे नीचे नो इनकम पर ही टिक रहने देना है, उसको टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए telephone mobile number and email ID details, तो हमें यहाँ पे अपना पहले फर्स्ट में ही डाला था उसी वही यहाँ पे शो हो रहा है, तो इसी को रहने देना अगर आप इसको चाहते हो तो। उसके बाद यहाँ पे इंडिया को इंडिया को ही रहने देना है। यहाँ पे देखिए एरिया एसटीडी कोड भी शो हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर भी यहाँ पे शो हो रहा है और नीचे देखिए ये ईमेल आईडी भी आपका वही शो हो रहा है जो आपने पहले यहाँ पे फिल किया था। उसके बाद यहाँ पे देखिए एड्रेस ऑफ कम्युनिकेशन, तो यहाँ पे रेसिडेंस का चाहते हैं तो रेसिडेंस को सेलेक्ट करते कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए रेसिडेंस एड्रेस, तो यहाँ पे आपको फिल करना है। पहले वाला ई स्कैन बेस में नहीं फिल करना पड़ता था, अभी आपको फिल करना पड़ेगा।
तो यहाँ पे मैं फटाफट से अपना यहाँ पे डिटेल्स यहाँ पे एड्रेस फिल कर देती हूँ। यहाँ पे पिन कोड वगैरह सब सही से अपना डालना है, डिस्ट्रिक्ट वगैरह। उसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है नीचे। उसके बाद यहाँ पे देखिए अपॉइंटमेंट रिप्रेजेंटेटिव ऐसे, तो इस अगर आपको यहाँ पे फिल करना है तो येस कीजिए, नहीं तो नो पर रहने दीजिए। मैं यहाँ पे अपना येस करके अपना यहाँ पे फिल कर देती हूँ। तो इस पर हमें यहाँ पे टाइटल पर हमें श्री श्रीमती उसको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे नीचे देखिए लास्ट नेम, फर्स्ट नेम और मिडिल नेम, उस उन्हीं का नाम यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे नीचे देखिए एड्रेस, एड्रेस में उन्हीं का यहाँ पे एड्रेस यहाँ पे फिल करना है। जिनका आधार कार्ड में वो यहाँ पर दे रहे हैं उन्हीं का आधार कार्ड का यहाँ पे सब डिटेल्स यहाँ पे होना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पर फिर से क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे देखिए आपको फिर से यहाँ पे एरिया कोड और AO type, range code, AO number, तो आप कंफ्यूज मत होइए। उसके बाद यहाँ पे देखिए for help on AO code select from the following, तो आपको यहाँ पे इंडियन सिटीजन्स पर टिक करना है। इस पर टिक करने के बाद स्टेट यूनियन टेरिटरी सेलेक्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे सिटी को सेलेक्ट कर लेना है। सिटी को सेलेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पे अपना सेलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ पे नीचे देखिए बहुत सारा यहाँ पे एरिया कोड शो हो रहा है, तो इसी में से किसी एक को आपको सेलेक्ट कर लेना है। किसी एक को सेलेक्ट करने के बाद आपको फिर से यहाँ पे नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर से आपको यहाँ पे इस तरह का ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पे देखिए proof of identity, proof of address और proof of date of birth. तो हमें यहाँ पे तीनों ऑप्शन में आधार कार्ड को ही सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं तीनों में जाके आधार कार्ड अपना सेलेक्ट कर लेती हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करना है, तो फ़ोटो फिफ्टी के बी के अंदर होना चाहिए। तो मैं यहाँ पे चूज़ फाइल पर सेलेक्ट करके अपना फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेती हूँ। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए मैं अपना फ़ोटो को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेती हूँ। उसके बाद यहाँ पे देखिए अपलोड पर क्लिक करना है। जैसे आप अपलोड पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए मेरा फ़ोटो भी अपलोड होके रेडी है। उसके बाद यहाँ पे फोटो अपलोड सिग्नेचर पर यहाँ पे देखिए चूज़ फाइल, ये भी फिफ्टी के बी के अंदर ही होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे मैं चूज़ फाइल पर सेलेक्ट करके अपना सिग्नेचर को भी सेलेक्ट कर लेती हूँ। उसके बाद यहाँ पे फिर से आपको अपलोड पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए नीचे अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स, तो आपको फिर से यहाँ पे 300 के बी के अंदर आप पीडीएफ फाइल बना लेना है अपना आधार कार्ड का। उसके बाद यहाँ पे देखिए चूज़ फाइल पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको अपना आधार कार्ड यहाँ पे पीडीएफ फॉर्मेट में सेलेक्ट कर लेना है आधार कार्ड को। उसके बाद यहाँ पे देखिए अपलोड पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको देखिए इस तरह का ऑप्शन दिखेगा। अपलोड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट अपलोड सक्सेसफुल यहाँ पे शो हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे अपना प्लेस एंटर कर देना है। उसके बाद आपको फिर से यहाँ पे सबमिट पर क्लिक कर देना है।
सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपको फिर से इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। एप्लीकेंट इन्फॉर्मेशन, तो यहाँ पे देखिए सभी डिटेल्स आपको फिर से चेक कर लेना है एक बार फिर से अच्छी तरह से। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके आपको यहाँ पे डिटेल्स सब देख लेना है, फ़ोटो सिग्नेचर वगैरह सब कुछ चेक कर लेना है। उसके बाद कंफर्म पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए ई साइन ऑथेंटिकेशन, तो मैं ओटीपी बेस से करूँगी, तो ओटीपी बेस ई साइन को मैं सेलेक्ट कर लेती हूँ। उसके बाद ये देखिए फिर से इस तरह का इंटरफेस खुलेगा, तो आई हेयर बाय ऑथराइज पर टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए वैलिड यू आई डी और आधार नंबर, आप वर्चुअल आईडी या आधार नंबर यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद इसको सेंड ओ पी ओ टी पी पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी जाएगा, उस ओ टी पी को यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद वेरीफाई ओ टी पी पर क्लिक कर देना है। जैसे आप वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे वेरीफाई सक्सेसफुली यहाँ पे शो होगा। उसके बाद देखिए तो यहाँ पे देखिए ई साइन ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल हो चुका है। उसके बाद ओके पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देखिए योर एप्लीकेशन इज़ सक्सेसफुली यहाँ पे शो हो रहा है, सबमिटेड सक्सेसफुली। उसके बाद आपका ईमेल में आ जाएगा, तीन चार, तीन से चार दिन में आपका ईमेल में आपका PAN Card आ जाएगा। स्कैन बेस से एक दो दिन टाइम लगता है। उसके बाद पंद्रह से बीस दिन के अंदर आपको बाई पोस्ट मिल जाएगा आपका PAN Card. एप्लीकेशन सबमिट करने के बाद आप किस तरह से अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं अपने PAN Card को, तो सबसे पहले आपको अपना ईमेल ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए पैन एप्लीकेशन, तो इसको ओपन कर लेना है। तो इस उसके बाद इस एक्नॉलेजमेंट नंबर को आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे देखिए नीचे एक ऑप्शन दिखेगा प्लीज़ क्लिक here, तो आपको इस प्लीज़ क्लिक here पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए track your PAN application status, तो हमें सेलेक्ट पर न्यू पैन चेंजेस पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद एक्नॉलेजमेंट नंबर को हमें यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए कैप्चा को एंटर करने के बाद यहाँ पे सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पर क्लिक, उसके बाद यहाँ पे देखिए your application is under process at NSDL। उसके बाद आपको तीन से चार दिन में अपना PAN Card ईमेल पर मिल जाएगा। उसके बाद पंद्रह से बीस दिन के अंदर आपके घर पर भी हार्ड कॉपी रिसीव हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मैंने आप सभी को सब प्रोसेस यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप बता दिया है। अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को like, subscribe and bell icon को भी प्रेस करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.